हेलो गाइस, वेल्थ EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए intraday के लिए मतलब कल के लिए एक ही स्टॉक लेके आया हूँ, क्योंकि अपनी स्टडी में सिर्फ एक ही स्टॉक कल आ रहा था तो एक ही स्टॉक आपके लिए ले आ रहा हूँ। लेकिन उसके अलावा मैं आपको weekly chart के ऊपर NIFTY और BANKNIFTY में आज देखा होगा आपने, मतलब पिछले पाँच दिन से मार्केट में बहुत नीचे आ रहे हैं, NIFTY बहुत गिर रही है, तो कहाँ तक गिर सकती है? और तो बहुत सारे कमेंट आए थे कि NIFTY में व्यू बताइए, तो मैं आपको NIFTY में व्यू बताऊँगा, उसके हिसाब से आप आगे का सोच सकते हो कि आने वाले एक महीना कैसा रहेगा NIFTY में और BANKNIFTY में, और ओवरऑल मार्केट कैसा रहेगा, वो अपने व्यू आपको बताऊँगा weekly chart के ऊपर। तो आज आपने देखा होगा कि NIFTY में देखोगे तो यहाँ पे आप देखोगे 2.66% के करेक्शन आया है और BANKNIFTY में कितना है, 1.67 का है, यानी NIFTY के कंपेयर में BANKNIFTY में करेक्शन बहुत कम आया है। तो अभी मैं आपको NIFTY के ऊपर weekly chart के ऊपर एनालिसिस करके बताता हूँ। तो देखो मैंने ड्रॉ करके रखा है गाइस, इसमें देखोगे weekly chart है NIFTY का। तो अभी अपने इसमें देखेंगे कि कहाँ तक NIFTY गिर सकता है, क्योंकि पिछले पाँच दिन में आपने देखा होगा तो NIFTY 18,350 से लेके 17,150 आ गई, यानी करीब 1200 पॉइंट करेक्शन आ गया, वो भी पाँच ट्रेडिंग सेशन में। तो कहाँ तक गिर सकती है वो भी तो जरूरी है कि कहाँ पे सपोर्ट है। तो weekly chart के ऊपर अपने एनालिसिस करेंगे तो उससे फायदा ये होगा कि इसमें क्लियर कट मिलता है अपने को सपोर्ट लेवल कहाँ पे है। डेली चार्ट पे थोड़ा कम मिलता है, लेकिन NIFTY weekly chart पे इजीली अपने को स्पॉट कर पाते हैं कि कहाँ पे सपोर्ट है उसका। तो आपने देखो यहाँ पे मैंने weekly chart के ऊपर ड्रॉ किया है, यहाँ पे एक सपोर्ट लिया है NIFTY ने, उसका ट्रेंड लाइन यहाँ पे भी बन रहा है, देखो यहाँ पे भी सपोर्ट लिया है, यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद अभी ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद वो यहाँ पे आया है। तो ट्रेंड लाइन आप ड्रॉ करोगे NIFTY में weekly chart के ऊपर तो आपको यहाँ पे एक सपोर्ट मिलेगा ट्रेंड लाइन का, यहाँ पे दूसरा सपोर्ट इसको आप मान सकते हो। और अभी देखो ये लाइन जो जा रही है वहां पे करेक्ट आ रहा है, यानी कि अभी सपोर्ट लाइन NIFTY नहीं है, सपोर्ट ट्रेंड लाइन पे नहीं है, लेकिन थोड़ा ऊपर है। लेकिन आप ऐसा भी सोच सकते हो कि देखो ऑसम इंडिकेटर को भी मैं ज्यादा भरोसा करता हूँ उस पर। ऑसम इतना गिरने के बावजूद देखो ऑसम इंडिकेटर क्या बता रहा है, अभी भी ग्रीन मतलब मोमेंटम है, कौन सी साइड है, अप साइड में मोमेंटम है। तो अभी ऑसम इंडिकेटर ग्रीन में बता रहा है तो बहुत हाई चांस है। और आप यहाँ से देखोगे ध्यान से तो क्लियर कट क्या बन रहा है, ट्रायंगल पैटर्न बना है, वो भी weekly chart के ऊपर। तो यहाँ से देखो मैंने ड्रॉ किया है ये वाला, और यहाँ से अप ट्रेंड जा रही है ये वाली। तो क्या हो सकता है इसमें से आप ऐसा सोच सकते हो कि NIFTY यहाँ से मे बी 100-200 पॉइंट नीचे आ सकती है। तो यहाँ पे सपोर्ट एक बार लेगी, उसके बाद ये जो ट्रेंड लाइन है उसको फॉलो करेगी और एक दो तीन वीक वो मेरे को पता नहीं कब ब्रेकआउट देगी, मे बी वो, अ, next week ही दे दे, उसके दो वीक के बाद भी दे दे। लेकिन ये क्या करेगी फाइनली उसका फ्यूचर मैं बता रहा हूँ, आने वाले एक दो महीने में क्या हो सकता है, इसमें यही हो सकता है कि ये ट्रेंड लाइन का ऐसे सपोर्ट लेके weekly chart के ऊपर ब्रेकआउट देके नया हाई बना सकती है आने वाले एक से दो महीने के अंदर। तो ये हो सकता है बहुत हाई चांस है, पॉसिबल है nifty में nifty में weekly chart के ऊपर मैंने बताया। तो बहुत हाई चांस है कि nifty यहाँ से ऊपर जाने के लिए रेडी है, क्योंकि नीचे उसको बहुत सपोर्ट देखो यहाँ पे ड्रॉ करके मैंने बताया, आपको डेली चार्ट पे बताऊँगा तो बहुत इजी रहेगा। उसमें देखो weekly chart है, डेली चार्ट पे मैं बता रहा हूँ अभी। तो डेली चार्ट पे आप ध्यान से देखोगे तो nifty ने ए एरिया को क्या किया, देखो ये वीक ये डेली चार्ट है, यहाँ से नीचे आया, ऊपर गया, या पोज लिया, ऊपर गया और फाइनली ऊपर चला गया। ऊपर जाने के बाद वो कहाँ पे आया, एग्जैक्ट कहाँ पे आया, उसका जो पहले सप्लाई हुआ करता था ये एरिया, उसका सप्लाई जोन बनता था, वो उसने क्या किया, यहाँ पे सपोर्ट बनाया और सपोर्ट बनाने के बाद ऊपर गया और फाइनली एक दिन नीचे रहा, लेकिन दूसरे दिन देखो फिर से कहाँ पे आ गया। कभी फॉल्स ब्रेकआउट भी होते हैं गाइस, ऐसा जरूरी नहीं कि ये ये कैंडल कभी कभी हो गई थी, नीचे आ गई थी, लेकिन उसके बाद दूसरे दिन क्या किया, फिर से वो रेंज में आ गया, यानी कि डिमांड जोन में आ गया और फिर से ऊपर चला गया। ऊपर जाने के बाद अभी कहाँ पे आ रहा है, ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के आसपास है। डेली चार्ट पे तो ऑलरेडी सपोर्ट मिल चुका है, अगर weekly chart में देखते हैं तो थोड़ा सपोर्ट दूर है। तो यहाँ से देखो nifty को गिरने के लिए कितना एरिया बाकी है, ये जो एरिया आप दिख रहे हैं वो उतना ही एरिया बाकी है nifty को गिरने के लिए। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि nifty यहाँ गिरेगी ही गिरेगी, तो आप बहुत हाई चांस है कि nifty यहाँ से ऊपर जा सकती है, सौ दो सौ पॉइंट गिरने के बाद जा सकती है। लेकिन आप ऐसा रिस्क नहीं ले, मतलब अपनी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस नहीं कर सकते। इतना गिरने के बाद आप वेट करो कि और गिरेगी तब मैं लूंगा, तो ऐसा मत करो। आपको अभी से मतलब एसआईपी मोड में बाइंग चालू कर देनी चाहिए, क्योंकि मे बी nifty यहाँ से कल से ही ऊपर चली जाए और आपको मौका ही ना मिले और आप बोलो कि इतना नीचे अच्छी आई थी लेकिन मैं ये लेवल का वेट कर रहा था, वो लेवल आया ही नहीं और अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस हो गई। इसीलिए आपको क्या करना है, देखो नीचे स्पेस कितना है, सत्रह एक सौ पचास से लेके, ये तो चार्ट अपडेट नहीं हुआ इसलिए सत्रह एक सौ बारह दिखा रहा है, क्लोजिंग प्राइस सत्रह एक सौ पचास के करीब है। तो देखो नीचे का कितना है, सत्रह एक सौ पचास से लेके सोलह सात सौ, यानी चार सौ साढ़े चार सौ की एरिया बाकी है, उससे ज्यादा एरिया बाकी नहीं है। अगर उसके नीचे क्लोज देगा तो अपने पूरा एग्जिट करेंगे। तो आपको स्ट्रेटजी ऐसे ही बनानी है, मैं आपको बताता हूँ। देखो अभी weekly chart के ऊपर चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि आपको कैसे मोड पे बाय करना है। nifty को आपको बाय करना है, लेकिन कब करना है, कल जब मार्केट खुले तभी बाय करना है, लेकिन हाफ क्वांटिटी बाय करना है। हाफ क्वांटिटी यानी जो लोग इन्वेस्टमेंट के लिए सोच रहे हैं एक से दो महीने के लिए, उनको क्या करना है, nifty हाफ क्वांटिटी में बाय करना है। nifty बीस भी बाय कर सकते हो। सत्रह सौ और सत्रह दो सौ चल रहा है, तो आपको कल जाके सत्रह मतलब ये रेंज में मिले, क्योंकि इंडिया विक्स बहुत हाई है, यानी वॉलेटाइल रहेगा, यानी सौ दो सौ पॉइंट तो ऐसे ही चला जाएगा, एक एक मिनट में आपको पता भी नहीं चलेगा। तो सत्रह सौ और सत्रह दो सौ मिले तो आपको बाय करनी है हाफ क्वांटिटी। समझो कि आप एक लाख रुपीज डालना चाहते हो तो पचास हजार की nifty बीस ले सकते हो यहाँ पे।
उसके बाद इनकेस आपका नसीब अच्छा है और नीचे आ गया तो आपका नसीब, क्योंकि और आपको मिलेगी हाफ़ क्वांटिटी बाय करने की, और वो भी नीचे सोलह नौ सौ और सोलह आठ सौ के बीच में, जो बहुत कम चांस है कि मिले। इसलिए मैं बोलता हूँ कि कल जाके हाफ़ क्वांटिटी तो बाय कर ही लेनी है आपको। अगर सोलह नौ सौ, सोलह आठ सौ का वेट किया तो ये लेवल भी अच्छे से आया है, वो भी चला जाएगा और आप मिस करोगे और nifty में भी आने वाले दो तीन महीने में न्यू हाई मार दें और आप बोलो कि अच्छा लेवल यहाँ पे आया था लेकिन मैं वेट किया और इसीलिए बोलता हूँ हाफ़ क्वांटिटी यहाँ पे बाय करनी है, सोलह नौ सौ, सोलह आठ सौ के बीच में हाफ़ क्वांटिटी बाय करनी है। अगर ये दोनों बाय किया उसके बाद मेन स्टॉप लॉस लेवल भी तो होना चाहिए। तो टारगेट देखो अठारह हज़ार का दिया, उससे भी ज़्यादा आ सकता है, लेकिन टेम्पररी मैंने अठारह हज़ार का टारगेट दिया है। बजट आ रहा है next week में तो अठारह हज़ार तो इजीली वो उसी वीक आ जाएगा, लेकिन उससे भी ज़्यादा आएगा अगर आप पकड़ के रखते हो तो। तो S L executive daily close below सत्रह सात सौ। देखो डेली क्लोज ज़रूरी है क्योंकि वैसे तो weekly chart के ऊपर एनालिसिस कर रहे हैं, लेकिन सत्रह सात सौ के नीचे डेली क्लोज दे तो आप पूरा पहले एग्जिट कर देना। ये जो आपने हाफ़ हाफ़ क्वांटिटी यानी पूरी क्वांटिटी बाय करोगे, नीचे आएगी तो उसको आपको सोलह सात सौ के नीचे तो काट ही लेना है। देखो मार्केट में स्टॉप लॉस लेवल बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा मत सोचो कि नीचे आए तो ऊपर जाएगा, ऐसा मत सोचो। स्टॉप लॉस लेवल पे आपको एग्जिट करना ही करना है। तो सत्रह सात सौ के नीचे आपको डेली क्लोज में एग्जिट करना है। अगर दूसरे दिन देखना कि सत्रह सात सौ के ऊपर क्लोज देता है तो फिर से एंट्री कर सकते हो। और सत्रह सात सौ का जो कैंडल का लो बना है वो स्टॉप लॉस बना के, लेकिन तब अपने अलग से एनालिसिस करेंगे। लेकिन ये रहा nifty का व्यू। nifty का व्यू ओवरऑल आपको बता दिया मैंने। नीचे गिरने के बहुत कम चांस है, तीन सौ चार सौ पॉइंट गिर सकता है, लेकिन ऊपर जाने के अनलिमिटेड चांस है। यानी कि नया हाई भी बना सकता है, उन्नीस हज़ार भी आ सकता है, बीस हज़ार भी आ सकता है। तो मैं चाहता हूँ कि आप अपॉर्चुनिटी मिस ना करो और कल जो लेवल पे एरिया में मिलता है तो आप इसको बाय कर सकते हो और ऊपर जाने के बहुत हाई चांस है, क्योंकि मेरे को तो क्लियर कट आपको यहाँ से दिख रहा है कि ये ट्रायंगल ब्रेकआउट बनने वाला है। यानी ये नीचे आया, अभी next week क्या होगा, यहाँ पे कहीं ना कहीं कैंडल बनेगी, उसके बाद यहाँ पे कैंडल बनेगी, उसके बाद थोड़ा पुल बैक आएगा यहाँ पे थोड़ा सा, और फाइनली चौथे वीक में यानी कि फेब्रुआरी के एंड में nifty ब्रेक करके कहीं ना कहीं यहाँ पे क्लोज देगी। उसके बाद वो ऊपर ही जा, चलती जाएगी और आप सोचते ही रहोगे कि काश मैंने यहाँ पे बाय कर लिया होता था। इसीलिए आप यहाँ पे बाय कर सकते हो और nifty आराम से ऊपर जाएगी, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ। तो ये हो गए आपने nifty के ऊपर व्यू। अभी आपने चलेंगे banknifty पे। banknifty पे मैं ज़्यादा फोकस नहीं रखता, लेकिन बहुत सारे लोग पूछ रहे थे इसलिए मैं बता देता हूँ। देखो banknifty में यहाँ पे आपको पता होगा कि एक बार एनालिसिस किया था, आप देख सकते हो पुराने वीडियो। तो यहाँ पे मैंने बोला था कि banknifty का ये लास्ट स्विंग हो सकता है और वही एग्जिट हुआ, उसके बाद ऊपर चला गया। तो banknifty ने weekly chart में देखो ये एरिया है, यानी ये कौन सा जोन है, वो सबसे ज्यादा टाइम स्पेंड किया है सैंतीस पाँच सौ और छत्तीस हजार के बीच में, यानी ये पंद्रह सौ की रेंज है। banknifty सबसे ज्यादा टाइम स्पेंड करती है ये एरिया में। तो कहीं ना कहीं banknifty नीचे गिर सकती है। समझो कल अगर कल के वीक गिरेगी तो उसको ज़्यादा गिरना पड़ेगा, ये सपोर्ट थोड़ा दूर है। तो banknifty में ये ट्रेंड लाइन मैंने इसमें भी देखो ड्रॉ की है, यहाँ पे सपोर्ट है weekly chart के ऊपर, यहाँ पे भी सपोर्ट है और यहाँ पे भी ऑलरेडी तीन सपोर्ट ऑलरेडी मिल चुका है। तो banknifty में भी क्या हो सकता है, अगर कल उसको गिरना है तो बहुत बड़ी कैंडल बनानी पड़ेगी। नेक्स्ट वीक सपोर्ट में कम कैंडल में सपोर्ट मिल जाएगा, उसके बाद कम कैंडल में सपोर्ट मिलेगा। तो बहुत हाई चांस है, मैं एग्जैक्ट लेवल तो इसमें नहीं बता सकता, लेकिन आप अपने चार्ट पे ये लेवल याद रख सकते हो, ये ट्रेंड लाइन अगर इसके नीचे जब भी क्लोज देगी तो उसमें भी गिरावट आ सकती है, लेकिन वो भी बहुत कम चांस है कि उसके नीचे गिरावट आए। तो अभी कितना चल रहा है, छत्तीस हजार आठ सौ पचास, छत्तीस हजार नौ सौ पचास चल रहा है banknifty. तो NIFTY नीचे गिरने के बहुत कम चांस है, यानी कि यहाँ से 500-700 पॉइंट में भी गिर सकती है, लेकिन ऊपर जाने के बहुत हाई चांस है। तो इसमें भी आपको व्यू बता दिया है, दोनों में व्यू ऐसा ही है कि बुलिश व्यू है, लेकिन आपको एसआईपी के मोड में इसमें बाय करना रहेगा। अभी मैं एक स्टॉक बताऊंगा जो अपनी वो पुरानी स्ट्रेटजी के हिसाब से रहेगा, जिसका नाम है पीटी इंजीनियरिंग। पीटी इंजीनियरिंग अपने बाय करने का ट्राई करेंगे। कहाँ पे बाय करेंगे? ये वाले कैंडल पे। ये वाले कैंडल पे क्यों बाय करेंगे? क्योंकि देखोगे तो विलियम्स आर अपनी जो स्ट्रेटजी है heikin ashi की स्ट्रेटजी, उसमें विलियम्स आर हंड्रेड की वैल्यू माइनस ट्वेंटी के ऊपर है। और आपको मैंने बोला देखो ऑसम इंडिकेटर पे मैं ज़्यादा भरोसा करता हूँ, ये अभी भी ग्रीन दिखा रहा है। तो ये सेटअप हो गया कि माइनस ट्वेंटी के ऊपर है, ये भी अभी ग्रीन दिखा रहा है। और उसने heikin ashi candle क्या बनाया है, रेड कैंडल बनाया है। तो अपने क्या कर सकते हैं, heikin ashi candle का हाई के ऊपर बाय लगा सकते हैं और स्टॉक ऊपर जा सकता है। तो heikin ashi candle का हाई कितना है, 293 का हाई है। तो 293 के ऊपर आप इस स्टॉक को बाय कर सकते हो। अगर कल आपको समझो कि इसका लो बहुत ज़्यादा लग रहा है तो आपको कल बाय नहीं करना, लॉजिक लगाना है। उसको कल heikin ashi candle का समझो कॉल एक्टिव हो जाता है, ब्रेक करता है, तो कल तीन सवा तीन बजे तक वेट करना है और कॉल एक्टिव हो गया और 293 के आसपास ही बंद होता है, तो ये जो कैंडल रहेगी heikin ashi candle का ये जो लो रहेगा वो नेक्स्ट डे के लिए लो लगा सकते हो। उससे क्या ये लो आपको काउंट नहीं होगा, ये, ये लो काउंट होगा, क्योंकि अपने को तो क्या करना है, स्टॉप लॉस को ट्रेल करते जाना है एक एक दिन, जैसे यहाँ पे स्टॉप लॉस आ गया है। इसीलिए कल ऐसे लॉजिक के साथ भी आप बाय कर सकते हो। 293 के ऊपर बाय करना है पीटी इंजीनियरिंग, और बहुत अच्छे से रैली दिखा सकती है अगर वो लेवल ब्रेक किया तो। अदरवाइज जैसे कि आज मैंने चार स्टॉक बताए थे मंडे के लिए, आपको पता ही होगा। देखो कोठारी पेट्रोकेमिकल्स पहला स्टॉक बताया था, तो स्टॉक ने क्या किया आप देखोगे ध्यान से, ये इसके हाई के ऊपर अपने बाय बोला था, लेकिन वो गया ही नहीं, तो अपना कॉल एक्टिव हुआ ही नहीं। इसीलिए स्ट्रेटजी बहुत अच्छे से काम करती है, यानी स्टॉक अच्छा होगा तो ही अपना कॉल एक्टिव होगा, अगर स्टॉक वीक होगा तो वो कॉल एक्टिव ही नहीं होगा। जैसे प्राज इंडस्ट्री, वो भी कॉल बताया था कल, लेकिन वो भी देखो ये लेवल के ऊपर गया ही नहीं था।
तो ऐसे अच्छी अच्छी स्ट्रेटजी है मतलब एक काम करती है, लेकिन इसमें अपने को फ़ायदा यही है कि स्टॉक अच्छा होगा तो वो लेवल क्रॉस करेगा, अदरवाइज़ वो क्रॉस ही नहीं करेगा। देखो चंबल फर्टिलाइज़र ये लेवल भी बोला था, उसके ऊपर गया ही नहीं। यानी चारों कॉल मैंने कल बोले थे मंडे के लिए, लेकिन चारों में से कोई भी कॉल अपना एक्टिव नहीं हुआ था। राम के इंफ्रा देखो इसमें भी ये लेवल के ऊपर बोला था, लेकिन ऊपर गया ही नहीं। और अभी देखो आप सोचोगे कि अभी क्यों नहीं बाई कर सकते हो, क्योंकि देखो अभी इसकी वैल्यू देखो रेड हो गई है, ये भी देखो विलियम सर की वैल्यू कितनी हो गई है, माइनस ट्वेंटी के ऊपर आ गई है, यानी कि माइनस ट्वेंटी फोर हो गई है, इसलिए अपने इसको बाय नहीं कर सकते। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना। और जो मैंने एनालिसिस बताया गाइज़ वीकली और चार्ट मतलब NIFTY और BankNifty में, ऐसा नहीं बोलता मैं कि हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ, लेकिन मैंने आपको एटी परसेंट मेरा व्यू बता दिया कि एटी परसेंट बहुत हाई चांस है कि जो मैंने बोला उसके हिसाब से हो सकता है। अदरवाइज़ उसके अलावा अपना स्टॉप लॉस तो लेवल है ही, क्योंकि मार्केट में कोई भी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होता, लेकिन मार्केट में व्यूज़ होना भी ज़रूरी है कि यहाँ से कहा जा सकता है। इसलिए मैंने मोटा मोटे व्यूज़ बता दिया ताकि आपको कोई भी पोजीशन लेनी है आने वाले एक दो महीने में तो आप अपने हिसाब से ले सकते हो कि कहाँ पे सपोर्ट है और किस तरह एंट्री लेनी चाहिए। इसलिए मैंने व्यूज़ बताया गाइस। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you very much guys, bye bye, take care.